नमस्कार सलाम निवस्क्लिक के डेली राउंड अप में आपका स्वागत है मैं हूँ मुकुल सरल and I am Prashant and here are the major stories for the day पशिम मंगाल में बीजेपी की हिंसा के खिलाफ वाम मोर्चा की कोलकाता में बड़ी रैली लोगसबाद चुनाओ के अंतिम चरण का जैजा पंजाब के पट्याले से खास रिपोर्ट क्या है लूध्याना का हाल देखेंगे ग्राउंड रिपोर्ट जानेंगे मोधी सरकार से कितने खुश और नाखुश हैं व्यापारी ओल इंडिया फुटवाल फेडरेशन ने इगो इस्टमेक को भारतिय फुटवाल टीम का कोच नियुक्त किया और नक्बा की 71 वी वर्षगांट दुनिया ने फलिस्तिन के साथ एक जुड़ता जाहिर की सबसे पहले बात पशिम विद्यासागर की मूर्ती तोड़े जाने से नारास्त थे। दरसल मंगलवार को कूलकाता में भाजपा के अध्यक्ष अमिश्चा के रोडशो के दौरान भाजपा और त्रणमूल कांग्रेस याने टीमसी के कारकरताओं के बीच तीखी जड़प हुई और हिंसा हुई। प्रेस और भारते जन्ता पाल्टी द्वारा बनाए गए सामप्रदाइक धुर्विकरण के जाल में नाफसें। रैली के बाद सीपीम महसाचेव शीतराम येश्री ने प्रेस से बात की। What happened yesterday, during the BJP president's rule show, and the attack on the, with the Isvachal Vidya Sagar statue, college, and his bust that was destroyed there. The left front today had a protest rally, that was right in the morning, where, in which I was also present, all the national leaders here for the campaign were all present. I mean, apart from, at the outrightly fundamentalist, as the most despicable act, I mean, the fact that Isvachal, I mean, Vidya Sagar, Asian channel Vidya Sagar was an icon of the Bengal Renaissance, and Bengal Renaissance was the leader of modernizing and giving a power to the national movement in Ashtagal for freedom, and that is what resulted in India's freedom. Given that entire rule, during the left front period, for more than two decades, every year, there used to be a Vidya Sagar Mela, where for a week, all these issues of the entire issues of the Bengal Renaissance, the Enlightenment, and against the obscurantism, etc., that the RSSBJP was present. All these campaigns used to be done, but since the Tramul Congress government came, I mean, this sort of activity is completely stopped. And that has given the opportunity for the obscurantist forces once again to mount the attack against anything that is progressive. So, there is one more instance of how the Tramul Congress paved the way for the entry of the RSSBJP into the Bengal. Kolkata में हिंसात्ता भढ़की, जब तरमूल कांग्रेस समर्थकों ने अमिशा के खिलाब काले जंडे दिखाए. जल्दी TMC और BJP समर्थक आमने सामने आ गए. और इस जखड़े में BJP समर्थकों ने विद्यासागर कॉलिज के अंदर कतित तौर पर बाई के जला दी और इश्वर्चन विद्यासागर की मूर्ती को तोड़ दिया. यहां कुछ फुटेज भाजपा और RSS समर्थकों द्वारा पैदा की गई अरजगता को दर्शाते हैं. घटना के संबन्द में अमिश्या और कई भाजपा नेताओं के खिलाब रिपोर्ट दर्श की गई है. अब चलते हैं अगली इस्थोरी की तरफ. लोगसभा चुनाओ अपने अंतिम चरण में है. इस दोर में पंजाब की 13 सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे. हमारी निज्ज क्लिक की टीम इस दोरान जमीन पर जाकर लोगों से बात कर रही है. उनकी समस्याइं सुन रही है और इस चुनाओ को समझने की कोशिश कर रही है. इस कड़ी में हमारी रिपोर्टर रवी ने पत्याले में कुछ मजदूरों से बात्चित की. देखे उस बात्चित के कुछ अंश. मेरे बड़ी बहन मर गी, मेरा बटा भाई मर गया, मेरे पिता ही पूर हो गए. तो एक मैं हूँ और एक मेरी माँ है जी. घर का मकान है, तो जो मैं कमाकर लेकर जाता हूँ यहां से, तो अपने माँ बिटे हूँ. तो महीने में यह बताई, कितने दिन आपको काम मिलता हूँ? नहीं जी, नहीं मिलता हूँ काम. नहीं मिलता हूँ काम. सरकार जब से यह तो आई तब से कोई ना कोई काम मिला, बेरोजगारी फैलिए है. जिसकी भी हो, मोदी जी ने तो पूरा रोजगारा खा गये सारे, किसी भी बिलकुल खा गये सारे, कोई काम नहीं नहीं, जो पैसे के नोट बंदी कराए उन्होंने, वो तो बहुत सारे सारे लेवर मजदूनों के कमर तोड़ गी, पांच-पास हजार रुपया, दो-दो जादा भी अब नोट बंदी है, आर पैसे ले जाओ, यही तो पैसे हैं, पुराने पैसे हैं, कहां से देंगे, यह बड़ी समस्चा है हो इसारे. आपने सुना पट्याले के मजदूरों का हाल, अब चलते हैं पंजाब के इहलो दिहाना, जन्जनता की नफ्स टटोल रही हैं, वरिश पत्रकार भाशा संग, उन्होंने हैं व्यापारु से बात की, और यह जानने की कोशिश की, कि मोधी सरकार की कौन सी उजनाव से उनको अलाब हुआ और किस्से नुकसान. सब्सक्राइब कर दो जार चोदा में मैंफस्ट पर उस पर वो खरा नहीं उतर पाए, बंदे हैवे कम इन 2014, तब इन्होंने बोला था कि, वी विल डू दीस तेंज के हम सभी को रोजगार प्रवाइड करवाएंगे, और एविटिंग विल प्रवाइड, अब वो मुद्य ह सब्सक्राइब कर दो लोगों को बांड रही है, जब से नहीं बोला था, वी अगर उन्हों से कोई बिजेपी वाले से कोई हम विकास की बात करते हैं, तो वो धर्म की बात करते हैं, बाला काल बाला कोटी बात करते हैं यह जार हिंदू मुसल्मान शिक्तिनों पर टिका हुआ है इद आती है हमारे बाद रश्वत है मुसल्मान यह तेमारे बस लेने कि हम जें इनके साथ वैट डालेंगे मारे दुकान दर दोड़ी चलेगी हमारे यहां में कोई मुद्वहव नहीं ह यह मुद्विश आपकी सोच होगी मुसल्मान ऐसा है हमारे में कोई हैसा नहीं है हिंदू ऐसा है यह सीख घासा है हमारे में कोई है हम सभी एक जैसे है तो अच्छाट साल होगे हमें अजाद हुए हुए ठीक है और अड़री मुसलिम्स और हिंदू पंजाब में प्रिश्चन भी हैं तरदार भी हैं सारे मिलके रहे हैं प्रोलम कहा पे आरिया के मार्केट में अनुप्लामें बढ़ रही है लोगो में बहुत जादा रोश अंदर से लोगों में बहुत जादा रोश अंधर से अंधर से लोगुष्ण हैं काम धंदे नहीं चल रहे हैं हम नहीं चाहते कि मुद्धी सरकार दवारा बने हैं Moving on to sports news, the Indian men's football team has a new coach, the Croatian Igor Stamish. The All India Football Federation announced a decision to give him a two-year contract. Stamish will take charge for the King's Cup that is scheduled in Thailand in June, where India will begin by meeting Curacao on June 5th. Igor Stamish was a noted defender with the Croatian team in the 90s and also coached the national squad to successfully qualify for the 2014 FIFA World Cup. We now move to the international segment where today May 15th is the 71st anniversary of the Nakba, also known as the catastrophe in Palestine. The Nakba marks the expulsion of nearly 800,000 Palestinians from their home during the formation of Israel in 1948. Today we will see protest rallies and demonstrations held across the world in solidarity with Palestinians. A number of organizations have also issued statements and calls for action on this day. The Democratic Front for the Liberation of Palestine has called for the total rejection of the Oslo Accords and its conditions and terms and limitations. The Voices of Palestinian Students, a youth organization, has also condemned Arab countries which are normalizing ties with Israel as well as condemning Donald Trump's decision to recognize the annexation of the Jolan Heights, Israel's annexation of the Jolan Heights. Last year, on March 30th, the people of Gaza began the Great March of Return. The key demand of this Great March of Return was the right to return of the people who were expelled from Palestine in 1948 and their descendants. This march was meant heavy repression by Israel. On May 15, 2018, which also marked the day the US Embassy in Israel was shifted to Jerusalem, Israeli soldiers killed nearly 60 Palestinian protesters and injured nearly 1,200 people. This year's Nakba is also especially important as Donald Trump's Deal of the Century is likely to be announced any time soon. This deal is a serious blow to the aspirations and statehood of Palestinians. That's all we have in the international news. For our stories, please click on www.newsklick.in. Please like our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Thanks for watching.